पृष्ठ संख्या एक सौ तिरपन।
Ghar Ki Yaad.
आज पानी गिर रहा है, बहुत पानी गिर रहा है, रात भर गिरता रहा है, प्राण मन घिरता रहा है।
बहुत पानी गिर रहा है, घर नज़र में तिर रहा है। घर की मुझसे दूर है जो, घर खुशी का पूर है जो।
घर की घर में चार भाई, मायके में बहिन आई, बहिन आई बाप के घर, हाय रे परिताप के घर।
घर की घर में सब जुड़े हैं, सब की इतने कब जुड़े हैं। चार भाई चार बहनें, भुजा भाई प्यार बहनें।
और माँ बिन पढ़ी मेरी, दुख में वह गढ़ी मेरी, माँ की जिसकी गोद में सिर रख लिया तो दुख नहीं फिर।
माँ के जिसकी स्नेह धारा का यहाँ तक भी पसारा, उसे लिखना नहीं आता जो कि उसका पत्र पाता।
पिताजी जिनको बुढ़ापा एक क्षण भी नहीं व्यापा, जो अभी भी दौड़ जाएं, जो अभी भी खिलखिलाएं।
मौत के आगे न हिचकें, शेर के आगे न बिचकें, बोल में बादल गरजता, काम में झंझा लरजता।
पृष्ठ संख्या एक सौ चौवन। आज गीता पाठ करके, दंड दो सौ साठ करके, खूब मुगदर हिला लेकर, मूठ उनकी मिला लेकर।
जबकि नीचे आए होंगे, नैन जल से छाए होंगे, हाय पानी गिर रहा है, घर नज़र में तिर रहा है।
चार भाई चार बहिने, भुजा भाई प्यार बहिने, खेलते या खड़े होंगे, नजर उनको पड़े होंगे।
पिताजी जिनको बुढ़ापा एक क्षण भी नहीं व्यापा, रो पड़े होंगे बराबर पांचवें का नाम लेकर।
पृष्ठ संख्या एक सौ पचपन। पांचवा मैं हूं अभागा, जिसे सोने पर सुहागा, पिताजी कहते रहे हैं, प्यार में बहते रहे हैं।
आज उनके स्वर्ण बेटे लगे होंगे उन्हें हेटे, क्योंकि मैं उन पर सुहागा बंधा बैठा हूँ अभागा।
और मां ने कहा होगा, दुख कितना बहा होगा, आंख में किस लिए पानी, वहां अच्छा है भवानी।
वह तुम्हारा मन समझकर और अपनापन समझकर गया है सो ठीक ही है, यह तुम्हारी लीक ही है।
पांव जो पीछे हटाता, कोख को मेरी लजाता, इस तरह हो ना कच्चे, रो पड़ेंगे और बच्चे।
पिताजी ने कहा होगा, हाय कितना सहा होगा, कहाँ मैं रोता कहाँ हूँ, धीर मैं खोता कहाँ हूँ।
हे सजीले हरे सावन, हे की मेरे पुण्य पावन, तुम बरस लो वे ना बरसें, पांचवें को वे ना तरसें।
मैं मज़े में हूँ सही है, घर नहीं हूँ बस यही है, किंतु यह बस बड़ा बस है, इसी बस से सब विरस है।
किंतु उनसे यह ना कहना, उन्हें देते धीर रहना, उन्हें कहना लिख रहा हूँ, उन्हें कहना पढ़ रहा हूँ।
काम करता हूँ कि कहना, नाम करता हूँ कि कहना, चाहते हैं लोग कहना, मत करो कुछ शोक कहना।
पृष्ठ संख्या एक सौ छप्पन। और कहना मस्त हूँ मैं, कातने में व्यस्त हूँ मैं, वजन सत्तर सेर मेरा और भोजन ढेर मेरा।
कूदता हूँ खेलता हूँ, दुख डटकर ठेलता हूँ, और कहना मस्त हूँ मैं, यूँ न कहना अस्त हूँ मैं।
हाय रे ऐसा ना कहना, है कि जो वैसा ना कहना, कह ना देना जागता हूँ, आदमी से भागता हूँ।
कह न देना मौन हूँ मैं, खुद न समझूं कौन हूँ मैं, देखना कुछ बक न देना, उन्हें कोई शक न देना।
हे सजीले हरे सावन, हे की मेरे पुण्य पावन।
तुम बरस लो वे न बरसें, पांचवें को वे न तरसें।
अभ्यास।
कविता के साथ।
एक, पानी के रात भर गिरने और प्राण मन के घिरने में परस्पर क्या संबंध है?
दो, मायके आई बहन के लिए कवि ने घर को परिताप का घर क्यों कहा है?
तीन, पिता के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं को उकेरा गया है?
चार, निम्नलिखित पंक्तियों में बस शब्द के प्रयोग की विशेषताएं बताइए।
मैं मजे में हूँ सही है, घर नहीं हूँ बस यही है। किंतु यह बस बड़ा बस है, इसी बस से सब बिरस है। पृष्ठ संख्या एक सौ सत्तावन।
पाँच, कविता की अंतिम बारह पंक्तियों को पढ़कर कल्पना कीजिए कि कवि अपनी किस स्थिति व मनस्थिति को अपने परिजनों से छिपाना चाहता है।
कविता के आसपास। एक, ऐसी पाँच रचनाओं का संकलन कीजिए जिसमें प्रकृति के उपादानों की कल्पना संदेशवाहक के रूप में की गई है।
दो, घर से अलग होकर आप घर को किस तरह से याद करते हैं, लिखें।
शब्द छवि।
नज़र में तिर रहा है।
यानी आँखों में तैर रहा है।
पूर है जो।
अर्थात वह घर जो परिपूर्ण है, यानी खुशियों से भरा पूरा है,
परिताप।
यानी अत्यधिक दुख,
नवनीत।
यानी मक्खन,
हेटे।
अर्थात गौण या हीन, यानी परंपरा।
लीक।